नमस्कार दोस्तों, आज हम सुनेंगे नवरात्रि के पांचवें दिन की कथा माता स्कन्द की कथा। तो चलिए शुरू करते हैं। स्कन्द माता पार्वती जी का ही अंश है। स्कन्द का अर्थ है कार्तिकेय।
माता का अर्थ है माँ अर्थात कार्तिकेय की माता स्कन्द के एक हाथ में कमल दूसरे हाथ में कार्तिक जी और तीसरे हाथ से वह अपने भक्तों को आशीर्वाद दे रही है।
प्राचीन काल में जब माता सती ने अपना शरीर त्याग दिया था तब भगवान भोलेनाथ घोर तपस्या में लीन हो गए थे। सभी देवता घोर असमंजस में पड़ गए थे। चारों ओर अंधकार फैल गया था और इसका फायदा असुरों को हुआ। उस समय ताड़का नाम की
एक असुर देवलोक में उथल पुथल मचा रही थी। देव और देवगन बहुत परेशान थे, उसका सामना कोई नहीं कर सकता था। ताड़का को वरदान था कि उसका वध केवल शिव जी की संतान ही कर सकती है और तीनों लोकों में उसका वध कोई नहीं कर सकता।
शिव जी तो घोर तपस्या में लीन थे और बिना सती माता के संतान कैसे संभव था। ये समस्या लेकर सभी देवता भगवान विष्णु जी के पास गए और उनसे मदद मांगी, परंतु भगवान विष्णु जी ने मना कर दिया। उन्होंने कहा, देवता अपने इस स्थिति के जिम्मेदार स्वयं ही है।
फिर वह सभी माता पार्वती के पास गए और उनसे सहायता की गुहार लगाई। फिर माता की कृपा से कार्तिकेय जी का जन्म हुआ और कार्तिकेय जी ने ताड़का का वध कर दिया और सभी देवगन को उसके आतंक से मुक्त कर दिया।
तो दोस्तों, इस प्रकार नवरात्रि के पांचवें दिन की कथा समाप्त हुई। इसी प्रकार की कथा कहानी सुनने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।